हेलो दोस्तों, आज ये है आपके सामने, 2023 की होंडा एक्टिवा 125 एच स्मार्ट, इसमें अब आपको एच स्मार्ट स्कूटर टेक्नोलोजी देखने को मिलेगी, ये एक नया फीचर है, ये एक कीलिस सिस्टम है, जो आपको बिना चाबी डाले, स्कूटर को स्टार्ट और इस्यू, इंजिन कंट्रोल यूनिट के साथ कनेक्ट करती है, काम करने के लिए स्मार्ट चाबी को स्कूटर की रेंज के भीतर होना चाहिए, तब ही ये काम करेगी, अगर बात करें इस स्मार्ट फीचर के फायदे की, तो अब आपको अपने साथ फिजिकल की रखने की जर जिसमें एक पुश बटन स्टार्ट स्टॉप सिस्टम, एक एंसर बैक फंक्शन शामिल है, जो आपको भीड वाली पार्किंग में स्कूटर का पता लगाने में मदद करता है, और एक सुरक्षा अलार्म भी है, जो आपको अलर्ट करता है, यदि स्कूटर के साथ कोई इंडियन मार्किट में, उसी के साथ इसकी जो सीट है बहुत ही ज्यादा, आराम दायक और चौड ही है, सीट के नीचे इसकी बूट स्पेस भी काफी बड़ी दी है कंपनी ने, इंजिन के स्पेक्स की बात करें तो इस स्कूटर में 124 CC का सिंगल सिलिंडर इंजिन है, जो 8 8.29 BHP की पावर और 10.3 नैनो मीटर का टार्क पैदा करता है, इंजिन को CVT ऑन्टोमेटिक गियर बॉक्स के साथ जोड़ा गया है, जिससे आपको स्मूध राइट का एक्सपिरियन्स का मजा ले पाएंगे, इस नए मॉडल की टॉप स्पीड लगभग 85 किमी घंटा है, फ् डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, एक साइट स्टैंड इंडिकेटर और एक एक्स्टरनल फ्यूल फिलर कैप सहित कई फीचर्स दिये हैं, स्कूटर में होंडा की कॉम्बी ब्रेक सिस्टम CBS भी है, जो ब्रेकिंग पर्फॉर्मेंस और सेफटी में सुधार करता है, एक्टिवा 125 अपने सेग्मेंट में सबसे सही फ्यूल एफिशन्ट स्कूटरों में से एक है, जिसकी माइलेज है लगभग 60 किमी लीटर की, इसका जो एक्स शोवरूम प्राइस है, वो है 90,381 और ये पूरे भारत में हर किसी होंडा डीलर्शिप पर उपलब्ध है, कुल म वजह से ये स्कूटर अपनी सेग्मेंट में वैल्यू फर मनी बन जाता है, तो दोस्तों आपको ये मॉडल कैसा लगा, कमेंट में जरूर बताए, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू